Hello friends, welcome back to my channel. और कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो देखिए, जहाँ से वीडियो लास्ट हुआ था फिर वहीं से कुछ देर बाद मैंने स्टार्ट किया था। तो ये हो गया था शाम के अर्घ का टाइम और अभी सब लोग जो है ना निकलने वाले थे तालाब के लिए जाने की, जहाँ पे हम लोग का घाट बना हुआ था chhath puja के लिए। तो वहाँ पर हम लोग निकलने का तैयारी कर रहे थे। तो देखिए सारा कुछ जो है आंगन में निकाल रही है और हम भी रेडी हो गए थे। तो आप देख सकते हैं हम कैसी लग रहे हैं, आप लोग बताइएगा ज़रूर। और मैंने भी उपवास रखा था इस दिन। तो देखिए मौसी जो है सारा दिया को जला रही हैं और अभी हम सब जो है ना तालाब के लिए निकलेंगे। और यहाँ पे जो जितने भी व्रती लोग थे, जो जिन्होंने व्रत किया था, सारे लोग यहाँ पे बारी बारी से प्रणाम करेंगे और प्रणाम प्रणाम करके सारे लोग जो जितना कुछ है जो ले जा सकता है वो ले जाएगा। और फिर मेरी मौसी जो है यहाँ पे भी घर से निकलने टाइम मतलब वो दंडवत करते हुए जाएगी, जो दंड देते हुए जाया जाता है, लेकिन पूरा रास्ता में नहीं, तो ये कुछ दूर तक देंगी, उसके बाद फिर तालाब पहुँचने के टाइम फिर देंगी। और हम लोग के यहाँ नियम है, जैसे जब chhath puja में ऐसे जब जाता है ना कोई दंड देते हुए, तो जैसे बच्चा लोग को जो है ना ज़मीन पे लिटा दिया जाता है और ये जो है लांग के उसको मतलब लांग के जाती है। ऐसा माना जाता है कि ऐसा करने से बच्चों लोग मतलब उनका ज़्यादा तबीयत ख़राब नहीं होता, वो लोग मतलब अच्छे रहते हैं, स्वास्थ्य उनका ठीक रहता है। तो इसी वजह से तो देखिए हम लोग आरव को जो है ना लेटाए थे और मौसी और मौसा जी जो है लांग के पार हुई। और देखिए ये जो हम हैं तो ले जा रहे थे सूप को, लेकिन नीचे जो परात था ना वो पीतल का था तो बहुत ज़्यादा भारी था, तो हम कुछ दूर तक ले तो गए पर फिर मेरे से नहीं हुआ क्योंकि ये उपवास भी था तो और बहुत ज़्यादा भारी हो गया था ये। तो फिर मौसा जी ले लिए उसको, बोले दो हम ले जाते हैं। और फिर हम गए क्योंकि थोड़ा ही दूर में तो मेरा हालत ख़राब हो गया था तो हम नहीं ले जा सक रहे थे। और रास्ता भी बहुत मतलब अजीब था, पैर में पत्थर बहुत चुभ रहा था, इसी वजह से नहीं ले जा सके और पैदल ही जाना था सबको। तो फिर मौसा जी लेके चले गए, बोले कोई बात नहीं हम ले जाते हैं। और फिर हम लोग सब साथ में गए। और देखिए रास्ता में हम लोग तो निकले थे अकेले, पर यहाँ के बहुत लोग, बहुत घर में छठ हो रहा था, तो रास्ता में पूरा भीड़ भी हो जाता है बहुत ज़्यादा। और आप देख ही सकते हैं कितना ज़्यादा भीड़ है यहाँ पर। और देखिए फाइनली हम लोग यहाँ पे घाट पहुँच गए।
तो ये है घाट, रोड से नीचे ही पड़ता है और घाट हम लोग पहुँच गए थे। तो यहाँ पर जो है ना, फिर यहाँ से मौसी दंड देना स्टार्ट करेंगी, क्योंकि पूरा रास्ता में दंड देना पॉसिबल नहीं है, दूर पड़ता है थोड़ा सा, इसी वजह से। तो और फिर ऐसा नियम है आ, हम लोग मतलब जैसे जो दंड देती है ना, तो फिर जैसे वो दंड देगी तो उनका पैर छू के हम लोग आशीर्वाद भी लेते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पर बहुत भीड़ हो गया था तालाब में। मतलब पिछले बार जब हम लोग आए थे ना 2019 में मौसी की हुई थी, उसके बाद तो फिर नहीं की थी, दो साल गैप था। तो उस टाइम हम लोग आए थे तो इतना ज़्यादा भीड़ नहीं देखे थे। पर ये साल क्योंकि दो साल से मतलब कोरोना की वजह से भी बहुत लोग इधर उधर आ जा नहीं पा रहा था ना, तो कोई भी त्यौहार त्यौहार जैसा नहीं लग रहा था। और देख सकते पूरा घाट के चारों तरफ ही भीड़ हो गया था और जितने लोग थे। फिर हम लोग आए, उसके बाद हम लोग नदी में, नदी बोल रहे हैं मतलब तालाब में उतरे और तालाब में डूब के रहना था, क्योंकि ये शाम का अर्घ था, अर्घ का टाइम था, तो पश्चिम की तरफ मुंह करके रहना था खड़ा। तो हम सब लोग यहाँ पर देख सकते हैं खड़े थे। और यहाँ पे जितने लोग खड़े होते हैं ना, फिर बहुत से लोग आते हैं उनको सिंदूर लगाने के लिए। बारी बारी से सब लोग सिंदूर लगाते हैं। तो हम लोग बहुत ज़्यादा भीड़ हो गया था और सबको सिंदूर लगाया जा रहा था। फिर हम लोग को भी जो जो सिंदूर लगा रहे थे ना, बदला में हम लोग भी उन लोग को सिंदूर लगा दे रहे थे। ऐसा करके बहुत अच्छा लगता है ये त्यौहार, हम देखने में भी बहुत अच्छा लग रहा था। और आप देख ही सकते हैं कि सिर्फ कितना ज़्यादा भीड़ है, मतलब बहुत ज़्यादा अच्छा भी लग रहा था। और हम लोग बोल भी रहे थे कि इस बार बहुत अच्छा लग रहा है ना। तो यहाँ पर देखिए सारा लोग है, अभी सूर्य डूबा नहीं है पूरा तरह से, जय तब तक के लिए सब लोग एक दूसरे को सिंदूर लगा रहे थे। और फिर जैसे ही सूर्य डूबने वाला होता है ना, क्योंकि डूबते हुए सूर्य को अर्घ दिया जाता है, तो फिर सब अपना अपना सूप दौरा जो भी है वो लेके आएंगे और बारी बारी से फिर अर्घ देंगे, क्योंकि एक ही बार तो आ, बहुत सारा हो जाता है ना, सूप बहुत सारा हो जाता है और दौरा भी हो जाता है, इस तरह करके। तो देखिए अब टाइम हो गया था यहाँ पे सूर्य को अर्घ देने का, तो बारी बारी से सब लोग ले जा रहे थे, ले आ रहे थे और दूध से अर्घ दिया जाता है। तो सुबह और शाम, ये तो शाम का टाइम का था, तो शाम देखिए अब पश्चिम की तरफ मुंह करके मतलब सब लोग दे रहे थे। और बहुत लोगों के घर में छठ किया हुआ था, इतना भीड़ हो गया था ना कि समझ में ही नहीं आ रहा था कि कहाँ है कौन, किधर है नहीं है, पता ही नहीं चल रहा था। तो फिर यहाँ पर देखिए सारे लोग अर्घ जो है दे रहे हैं बारी बारी से।
तो सारा सूप और दोरा जो होता है ना उस पर पाँच पाँच बार परिक्रमा करके गोल गोल घूम के और अर्घ दिया जाता है पाँच बार। तो हमारे, हम लोग के पास जो है ना होने के बाद थोड़ा सा दूध बच गया था। तो मौसी बोली कि जाओ जो दूसरा लोग घूम रहा है ना वो लोग पे दे देना। तो फिर हम यहीं पे वेट कर रहे थे, ये लोग घूम रहे थे ना तो यहाँ पर देने के लिए। और उसके बाद फिर पंडित जी अलाउंस भी कर रहे थे माइक से बार बार कि जल्दी से आइए और जिसका हो गया अर्घ देने के लिए मतलब वो लोग अपने अपने जैसे जो क्योंकि अभी सब नदी तालाब में डूब के नहाए हुए हैं तो सब लोग तो भीग गए हैं तो सब लोग अभी कपड़ा चेंज करके उसके बाद फिर सब पूजा में बैठेंगे, पंडित जी पूजा करवाएंगे अभी। तो उसी तरह देखिए पंडित जी अभी यहाँ पर अभी जो है हम लोग अर्घ दे दे के उसके बाद फिर जो है हम लोग नदी में चले जाएंगे, फिर एक बार नदी में डूबेंगे जाके। और हम बार बार ना नदी यहाँ पे, क्योंकि हमारे, मेरे ससुराल में नदी होता है ना, तो बार बार नदी हमको याद आ जा रहा है, इसलिए बार बार नदी ही बोल दे रहे हैं। ये तालाब है तो क्योंकि है देखिए। और यहाँ पे फिर हम देने के बाद फिर एक बार डुबकी लगा <laughs> लिए। और मेरे हस्बैंड बोल रहे थे ना कि तुम उतना दूर जाके डुबकी लगा रही थी क्यों, क्योंकि जानते हैं इधर ना बहुत ज़्यादा सारे लोग खड़े थे एक जगह पे ना, तो कीचड़ जैसा हो गया था, मतलब अंदर से पूरा गंदा हो गया था पानी, तो उसमें कैसे डूबते, इसलिए थोड़ा सा दूर चले गए थे, जबकि हमको तैरना भी नहीं आता है। तो कोई बात नहीं था, आरा तो वो तो आराम से हो ही गया। और देखिए यहाँ ये ना पूरा कच्चा था रास्ता यहाँ पे, तो पूरा सब, क्योंकि सब भीगा हुआ था, सबका कपड़ा भीगा हुआ था, तो बहुत ज़्यादा गीला हो गया था यहाँ का रास्ता जो है। और उसके बाद जो है हम देखिए आ गए और फिर पूजा हो गया था, तो पूजा का वीडियो नहीं बना, इसीलिए यहाँ पर देखिए उसके बाद जो पानी में छोड़ा जाता है, थोड़ा सा पानी में जो छोड़ा जाता है ना दीप जला के, तो वही था। इसमें दोना या पत्ता पत्ता में कपूर जला के छोड़ा जाता है नदी में, तो ये भी बहुत अच्छा लगता है देखने में, क्योंकि यहाँ पे हम लोग ज़्यादा इधर से थे और अभी बहुत लोग नहीं जलाया था, अभी सब लोग कुछ कुछ लोग का पूजा होते ही हैं। तो देखिए यहाँ पे उधर से भी देखिए बहुत ज़्यादा भीड़ था, सब लोग का सब लोग का हो गया था और सब लोग फिर अपने अपने घर को जाने लगे थे। और हम लोग भी सारे लोग जो है अपने अपने घर फिर चले गए। शाम का अर्घ कंप्लीट हो गया यहाँ पर। उसके बाद उसके बाद ये था सुबह का अर्घ, क्योंकि सुबह हम लोग निकले थे जल्दी घर से, क्योंकि दूर पड़ता है थोड़ा सा, तो वो तो भोर भोर था पूरा, मतलब सुबह सुबह का टाइम था और उस टाइम मतलब अंधेरा ही रहता है चार बजे। तो हम लोग चार साढ़े चार के बीच में हम लोग घर से निकले थे, मतलब चार बजे लगभग हम लोग शायद निकल गए थे, क्योंकि जल्दी नहीं पहुंचते तो फिर सूर्य भी तो जल्दी अगर उग जाएगा तो फिर कैसे होगा, इसीलिए। तो यहाँ पर देखिए आरव कैसे खेल रहा है, इसका तबीयत ख़राब हो गया था यहाँ पर आए थे तो, और इसी वजह से हम लोग बहुत मुश्किल हुआ थोड़ा सा ब्लॉगिंग करने में भी और इसको रखने में भी। तो यहाँ पर देखिए हम लोग का सुबह वाला अर्घ कंप्लीट हो गया था। उसके बाद हम लोग यहाँ पर जो है पूजा कर रहे थे बैठ के, क्योंकि अब हम लोग को पूजा करके बस फाइनल घर जाना था और बहुत ज़्यादा वीडियो लंबा हो जाता ना, इसलिए हम पूरा, क्योंकि शाम का अर्घ का वीडियो दिखा दिए थे इसलिए सुबह का अर्घ का नहीं दिखाएं, क्योंकि बहुत ज़्यादा वीडियो लंबा हो जाता इसी वजह से। तो यहाँ पर देखिए जो, क्योंकि शाम का पूजा वाला वीडियो नहीं था दिखा हुआ, इसीलिए अभी वाला वीडियो दिखा रहे हैं कि यहाँ पे सुबह जो है, और एक, एक पंडित जी, एक तो पंडित जी थे वो ना माइक से ही स-, मतलब माइक से ही मंत्र वन, जो था वो पढ़ रहे थे, पूजा करवा रहे थे माइक से ही। तो एक पंडित जी जो है ना सारा घाट का पूजा करवा रहे थे और सब लोग पूजा बहुत आसानी से कर भी रहा था सब लोग, और ध्यान से सुन भी रहा था और जैसे जैसे करना था सब ध्यान से कर रहा था। तो हम लोग भी यहाँ पर पूजा में बैठे थे और बाकी सब लोग भी पूजा में बैठे थे और जैसे जैसे पंडित जी बोलते जा रहे थे हम लोग वैसे वैसे करते जा रहे थे। आ, और फिर सुबह सुबह ना बहुत जगह ठंडा भी लग रहा था, क्योंकि पानी में पहले डूबना है, उसके बाद आ, खड़ा रहना है पानी में बहुत देर तक, तो इसी वजह से तो हम लोग फिर आग भी जलाए थे। और यहाँ पर देखिए फिर सुबह का जब पूजा भी कंप्लीट हो गया, उसके बाद सुबह शाम जो पानी में मतलब छोड़ा जाता है ना इसको कपूर जला के, तो वही सब लोग छोड़ रहा था। फिर हम भी गए वहाँ पर देने के लिए, लेकिन मेरे पास दोना नहीं था, पत्ता था ना, तो जैसे ही पानी में हम पत्ता डाले तो पत्ता मेरा डूब गया। लेकिन सबसे मतलब अच्छा बात क्या है ना कि पत्ता तो डूब गया, लेकिन कपूर जो है ना वो पानी में तैरता ही रह गया और जलता भी रह गया। हम बोले वाह कितना अच्छा है ना कि मतलब पत्ता डूब गया लेकिन कप जो है कपूर जलता रहा और मतलब वो पानी से मतलब बुझा भी नहीं। और पता नहीं कितना देर तक जला होगा ये तो नहीं पता, लेकिन जल रहा था। और यहाँ पर देखिए उसके बाद जो है हमारा हम लोग फिर घर के लिए निकल गए, क्योंकि पूजा कंप्लीट हो गया था, सब कुछ यहाँ कंप्लीट हो गया था, तो हम लोग घर के लिए निकल गए। और यहाँ पे रास्ते में देखिए ये सबसे, ये हम फर्स्ट टाइम देख रहे हैं ऐसा, बहुत ज़्यादा भीड़ था। मतलब घाट से लेके इसका जहाँ तक रास्ता ख़त्म हुआ था ना, वहाँ तक पूरा लाइन लगा हुआ था। देख सकते हैं आप कितना सिर्फ प्रसादी लेने के लिए सब लोग अपने अपने घरों से प्लास्टिक लेके खड़े थे। और अच्छा भी है, सब लोग देते भी जा रहा था, क्योंकि ये छठ माँ का प्रसाद है तो हर कोई चाहता है कि उसे मिले। लेकिन बच्चा बड़ा सब था, लाइन लगा हुआ, आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा भीड़ था। तो फ्रेंड्स आई होप कि आज का वीडियो भी मेरा पसंद आया होगा और हम कोशिश करेंगे कि daily vlog डालने का। लेकिन क्या है ना कि थोड़ा सा अभी कभी बच्चा में कभी कुछ में तो हम बिजी हो जाते हैं तो कर नहीं पाते हैं, लेकिन कोशिश ज़रूर करेंगे। तो ठीक है, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और जो चैनल पे नए होंगे वो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जय छठी मैया, आप सभी को हैप्पी chhath Puja, बाय बाय।